जय हिंद दोस्तों, बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी के लिए आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, साथ ही साथ अपने दोस्तों को भी शेयर करना ना भूलें। आज मैं लेकर आया हूं class 12 political science का most VVI short long question answer set three video. Friends, मैंने आपको ऑलरेडी सेट वन और सेट टू में मोस्ट वीवीआई क्वेश्चंस करा रखे हैं। अगर आपने उन सभी वीडियोस को नहीं देखा तो फटाफट से जाइए, चैनल के प्लेलिस्ट में आपको वीडियो का लिंक मिलेगा, आप वहाँ से देख सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे दूंगा। शुरू करेंगे अपने पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक दलीय प्रभुत्व के दौर का अर्थ बताइए, यानी state the meaning of era of one party dominance. तो क्या थी, पहले हम लोग यहाँ आंसर को देखते हैं, उसके बाद एक्सप्लेनेशन करेंगे। कहता है कि स्वतंत्रता के बाद केवल कांग्रेस पार्टी सत्ता में रही। बिल्कुल, स्वतंत्रता हम लोग को मिल गई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। इसके बाद जो सत्ता में रहने वाली पार्टी थी आपकी कांग्रेस थी। तो कहता है कि उन्नीस सौ बावन के पहले, उन्नीस सौ सत्तावन के दूसरे व उन्नीस सौ बासठ के तीसरे आम चुनाव में प्रचंड बहुमत मिला। किसको? तो कांग्रेस पार्टी को उन्नीस सौ बावन के पहले इलेक्शन में भी, उन्नीस सौ सत्तावन के दूसरे और उन्नीस सौ बासठ के तीसरे आम चुनाव में भी बहुत प्रचंड बहुमत से क्या हुआ, ये विजयी हुआ था। बात कर लें अगर हम लोग उन्नीस सौ बावन की इलेक्शन के बारे में, तो ये जो यहाँ पर था प्रथम आम चुनाव में कांग्रेस पार्टी ने लोकसभा के पहले चुनाव में कुल, देखिए पहले चुनाव में 489 सीटों पर क्या हुआ था, मतदान किया गया था, जिसमें से कांग्रेस ने अकेले तीन सौ चौंसठ सीटें क्या की थी, तो हासिल कर ली थी। ये बहुत बड़ी उपलब्धि थी इसको। और इस तरह वह किसी भी प्रतिद्वंदी चुनाव से मतलब दौड़ में बहुत आगे निकल गई थी। तीन सौ चौंसठ सीटों मतलब तीन सौ चौंसठ सीट कांग्रेस ने प्राप्त किए थे, ध्यान रखिएगा। और जहां तक सीटों पर जीत हासिल करने का सवाल है, तो जो पहले आम चुनाव में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी थी वो दूसरे नंबर पर रही थी, और कम्युनिस्ट पार्टी को कितना सीट मिला था, सोलह सीट मिला था। तो ध्यान में रखिएगा, यहाँ पर मेन मकसद हमारा क्वेश्चन कहता है कि एक दलीय प्रभुत्व, यानी कहने का मतलब एक दल का सत्ता, एक दल का शासन। तो यहाँ पर उन्नीस सौ बावन में भी क्या किया, तो कांग्रेस ने अच्छे खासे बहुमत प्राप्त किए। बात कर जाते हैं उन्नीस सौ सत्तावन और उन्नीस सौ बासठ के इलेक्शन की, तो मतलब तीनों अगर हम लोग देख लें, दूसरे आम चुनाव उन्नीस सौ सत्तावन और तीसरा जो हुआ था उन्नीस सौ बासठ में, इन चुनाव में भी कांग्रेस पार्टी ने लोकसभा में अपनी पुरानी स्थिति बरकरार रखी और उसे तीन चौथाई सीट मिला। याद रखिएगा, फिर से मतलब अच्छा खासा वोट प्राप्त कर लिया, अच्छे खासे सीट भी क्या कर लिए तो जीत लिए। और कांग्रेस पार्टी ने जितनी भी सीटें जीती थी ना, अगर पूरे हम लोग पूरा मिला लें तो कोई भी उसका विपक्षी पार्टी जो था वो एक बटा दस भाग भी, मतलब कहने का मतलब एक दशांश भाग भी, मतलब दशांश भाग भी कोई विपक्षी पार्टी नहीं जीत सका था। हाँ, अगर बात कर लें हम लोग, थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखिएगा, अगर आप लोग कह सकते हो, अगर बात कर लें हम लोग कि पूरा जितना भी गैर कांग्रेसी उम्मीदवार था, तो गैर कांग्रेसी उम्मीदवार के वोट जोड़ दे तो वह कांग्रेस पार्टी के हासिल, मतलब जितना भी वोट कांग्रेस पार्टी हासिल किया था उस वोटों से कहीं ज़्यादा होगा। लेकिन गैर कांग्रेसी वोट क्या थे, तो अलग-अलग पार्टियों अलग-अलग उम्मीदवारों में बटे हुए थे। तो जैसा आप लोग समझ सकते हो कि उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ सत्तावन के दूसरे और उन्नीस सौ बासठ के तीसरे आम चुनाव में कांग्रेस ने बहुत अच्छे खासे बहुमत प्राप्त किए थे।
तो यहाँ से हम लोग कह सकते हैं कि यही जो है एक दलीय प्रभुत्व के दौर का अर्थ कब से कब रहा, उन्नीस सौ बावन से लेकर बासठ में पाँच जोड़िए तो उन्नीस सौ सड़सठ तक। तो एक दलीय प्रभुत्व के दौर का यही अर्थ होता है। थोड़ा समझिएगा अच्छे से। कहता है कि इस वक्त अन्य राजनीतिक पार्टियां इतनी कमजोर थी कि वे कांग्रेस को हटाकर सत्ता में नहीं आ सकती थी। बिल्कुल जी, क्योंकि देखिए कम्युनिस्ट पार्टी भी सीटें जीती थी, कितनी सीटें जीती थी, सोलह सीटें। और जो आपका लोकसभा के चुनाव के साथ साथ जो कांग्रेस जो था ना, वो विधानसभा के चुनाव में भी, सॉरी राज्यसभा के चुनाव में भी मतलब अच्छा खासा वही विधानसभा के चुनाव में भी बड़ी जीत हासिल हुआ। जैसे <laughs> राज्यसभा बोल रहा हूँ, विधानसभा होगा तो विधानसभा के चुनाव में भी बड़ी जीत हासिल हुई। जैसे त्रावणकोर, जो कि त्रावणकोर कोचिंग जो कि अभी केरल में केरल का हिस्सा है, मद्रास की ही बात कर लीजिए आप लोग, या उड़ीसा, मतलब ये सभी को छोड़कर राज्यों में कांग्रेस ने क्या किया था तो बहुत अच्छा सीट प्राप्त किया था। कौन कौन, जैसे मद्रास, उड़ीसा, ये सबको छोड़कर बाकी सभी जगहों पर कांग्रेस को बहुत ज़्यादा बहुमत मिला था। मैंने आपको सेट वन वीडियो में क्या बताया था, कांग्रेस के पतन और उसके कांग्रेस के पतन के बारे में बताया, कांग्रेस का जो पतन हुआ या कांग्रेस का जो एडवांटेज, कांग्रेस का पतन के बाद राइज हुआ, उदय हुआ, इन सभी के बारे में मैंने आपको अच्छे खासे कंसेप्ट रखे हैं। तो कौन सा क्वेश्चन आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है ये मैं भी नहीं कर सकता हूं, आप लोग केवल हर एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए, वीडियो को पूरा जरूर देखिए, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर आप लोग को समझ आ चुकी होगी क्या हुआ एक दलीय प्रभुत्व के दौर का अर्थ बताइए। तो इसी को, इसी दौर को एक दलीय प्रभुत्व के दौर की संज्ञा दी गई है। बिल्कुल मैं समझा ही दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन के लिए ये भी रहेगा। कहता है कि सार्वजनिक क्षेत्र की असफलता के प्रमुख कारणों को लिखें। अब सार्वजनिक क्षेत्र में असफलता यानी कि write the main reasons for failure of public sector. Public sector के बारे में आप लोग पढ़े भी होंगे। दो तरह के सेक्टर मतलब होते हैं, जैसे जनरली तौर पे बेसिक सा बात कर लें हम लोग, तो एक आपका निजी हो गया और एक सार्वजनिक। तो जैसा कि आप पहले से भी जानते हो कि निजी क्षेत्र में व्यवसायों, व्यवसाय का स्वामी जो होता है, व्यवसाय का जो स्वामी होता है, कॉमर्स जो सॉरी व्यवसायों का जो स्वामी होता है व्यक्ति होते हैं, ठीक है, माने सेल्फ होता है, या व्यक्तियों का समूह होता है, ग्रुप में मिलकर भी कोई लोग व्यवसाय करते हैं तो उसे हम लोग निजी तरह का नाम देते हैं। निजी मतलब समझते हैं ना, मतलब प्राइवेट। इसमें संगठन के जितने भी विभिन्न स्वरूप होते हैं, जैसे आपका उसमें अपने आप को आप स्वामी मानिए, जैसे साझेदारी करके भी बना सकते हैं, मतलब जितना भी अगर ऐसे भी कास्ट के आधार पर भी होता है कि एक कास्ट का आदमी है तो अपना एक निजी तरह का खोला, धर्म के आधार पर भी तो आप समझ सकते हैं निजी का मतलब होता है। यहाँ पर बात करते हैं हम लोग सार्वजनिक क्षेत्र की, तो सार्वजनिक क्षेत्र में जो संगठन होते हैं ना, उनका स्वामी आपका कौन होता है, सरकार होता है। ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछा गया था, ठीक ना, ध्यान में रखिएगा। पूछा गया था ऑब्जेक्टिव में कि सार्वजनिक क्षेत्र में जो होते हैं उसका स्वामी कौन होता है, तो ध्यान में रखिएगा सरकार होता है, और सरकार ही उनका क्या करता है तो प्रबंध भी करता है। इन संगठनों का स्वामित्व जो होता है पूर्ण रूप से, या आप आर्थिक रूप से कहिए, राज्य सरकार भी हो सकता है, केंद्रीय सरकार भी हो सकता है, केंद्र सरकार भी हो सकता है, या किसी मंत्रिमंडल का कोई व्यक्ति भी हो सकता है, मंत्रालय के अधीन भी हो सकता है। तो ध्यान में रखिएगा मंत्रिमंडल के अधीन भी ये हो सकता है।
तो यहाँ पर कहता है कि सार्वजनिक क्षेत्र की असफलता के प्रमुख कारण। अब सिंपल सा टर्म्स है, एक प्राइवेट स्कूल में जाइए आप और एक जाइए सरकारी स्कूल में, ठीक है, तो आपको कहाँ पर सुविधाएं अच्छी मिलेगी? सिंपल सी बात है, हमारे यहाँ की बात कर ले तो प्राइवेट स्कूल में सुविधाएं आपको अच्छी मिलेगी। तो ये सार्वजनिक सार्वजनिक जो क्षेत्र था इस पर किसका अधिकार था? सरकार का अधिकार था। तो सिंपल सा आप लोग समझ लीजिए ना कि सरकार का जब अधिकार है तो असफलता होगा ही होगा, सरकार का जब है तो असफल होगा ही होगा। तो क्या होगा, देखिए कहता है कि भारत में 1956 के पश्चात सार्वजनिक क्षेत्रों का तेजी से विकास हुआ था। सार्वजनिक क्षेत्र में स्थापित अनेक उद्यमों, उद्यम कहने का मतलब एक तरह से आप जो कहिए, रोजगार कहिए, उद्यम कहिए, पेशा कहिए, जो भी आप कह सकते हैं। तो उद्यमों ने निजी क्षेत्र में, सॉरी, निजी क्षेत्र में क्षेत्रों के उद्यमों से प्रतियोगिता की, परंतु वे क्या हुए, धीरे धीरे असफल होते चले गए। इसके पीछे विशेष तौर पर निम्न कारण रहे थे। पहला आपका यहाँ पे बताता है, थोड़ा ध्यान देंगे आप लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे उद्यमों की स्थापना राजनेताओं के आग्रह के अनुसार की गई। राजनेता की बात तो राजनेता के कोई अब कहेगा, कोई पार्टी का रहेगा वो कहेगा कि नहीं ये करो, आ, दूसरा पार्टी का रहेगा कहेगा कि वो करो, तो ये सफल होने वाला है, असफल रहा। दूसरा कहता है हमारा कि इन उद्यमों में ज़रूरत से अधिक लोगों को रोजगार दिया गया। बिल्कुल, अब सरकारी था तो बहुत लोगों को रोजगार दे दिया गया। इनके इनके बने माल की कीमतें ऊंची थी, ऊंचा भी दाम भी ऊंचा रखता था, और उद्यमों के प्रबंधकों द्वारा असत्य आंकड़े बनाकर अपनी प्रगति का प्रदर्शन किया जाना। तो ध्यान में रखिएगा, सरकारी में क्या होता है, हड़प होगा ही होगा। इनकी विशेषताएं भी कुछ थी, जैसे जितना भी सरकारी खजाने से पैसा, अगर मान लीजिए पैसा वैसा कमा तो सरकारी खजाने से पैसा, सरकारी खजाने में पैसा का तो कमी रहता नहीं है, तो कुछ विशेषताएं भी थी तो कुछ खामियां भी थी। तो ध्यान रखेंगे आप लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कहता है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, जो क्वेश्चंस आपको खुद से लगे कि इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, उसे भी आप लोग अच्छे से पढ़िए। ऐसे तो मैं आपको सिलेक्टेड सिलेक्टेड क्वेश्चन ही केवल दे रहा हूँ। क्वेश्चन थर्ड हमारा कहता है कि शिमला समझौता क्या था, इस पर किन दो राजनेताओं ने अपने हस्ताक्षर किए हैं। तो यहाँ पर कहता है, देखिए शिमला समझौता के बारे में मैंने आपको बताया भी था साथियों, मैंने इस इससे रिलेटेड बहुत सारे आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी कराए हैं, तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा। वीडियो समझ में आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। सेट वन और सेट टू की वीडियो अवश्य देखिएगा, बिल्कुल देखिएगा, और ज़्यादा मेहरबान होकर थोड़ा वीडियो को शेयर भी करेंगे सभी लोग, लाइक भी कीजिए, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर लीजिए। शिमला समझौता क्या था, ध्यान दीजिएगा। कहता है देखिए बांग्लादेश 1971 में क्या हुआ कि बांग्लादेश जो था 1971 से पहले पूर्व पाकिस्तान का एक भाग था। मैंने बताया था पश्चिमी पाकिस्तान, पूर्व पाकिस्तान, आपके सभी के बारे में मैंने अच्छे खासे कंसेप्ट दे रखे हैं जी। तो 1971 से पहले पूर्व पाकिस्तान का एक भाग था, और 1971 में वहाँ क्या हुआ, गृह युद्ध होना शुरू हो गया। गृह युद्ध का मतलब जानते हैं सभी लोग, अपने ही देश में एक तरह का युद्ध हो जाना, दो गुटों में लोग बढ़ जाते हैं और लड़ाई करने लगते हैं। घर में लड़ाई होता है ना, तो उसी तरह से गृह युद्ध मतलब अपने देश के अंदर ही लड़ाई। ऐसे आप भाषा के आधार पर भी लोग लड़ने लगते हैं, कभी जाति के आधार पर भी लोग लड़ने लगते हैं, तो उसी को कहा जाता है गृह युद्ध। तो क्या हुआ कि 1971 में वहाँ गृह युद्ध शुरू, शुरू होने शुरू हो गए थे और लाखों लोगों की संख्या में जो शरणार्थी थे ना वो भारत आ गए। बांग्लादेश से शरणार्थी भारत आए थे लाखों की संख्या में, लाखों की संख्या में, ध्यान रखिएगा। अब शरणार्थी भारत आए तो भारत का तो ये मानवीय आधार है कि हमारे यहाँ अतिथि देवो भव। तो भैया भारत क्या किया, बोला कि चलिए अतिथि देवो हुआ तो रख लिया। अब इसके विरोध में पाकिस्तान तो बौखला गया। वो तीन दिसंबर को क्या किया, तीन दिसंबर को 1971 को मूड उसका पूरा गरमा गया, मूड खिसिया गया, तो 1971 को भारत के हवाई अड्डा पर धावा बोल दिया। बोला कि चलो अब हवाई अड्डा पर क्या किया, तीन दिसंबर, याद रखिएगा तीन दिसंबर ठंडा का दिन होता ही है, तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को क्या बोल दिया, ढाबा बोल दिया। कौन? तो पाकिस्तान। कहाँ पे? तो हवाई अड्डे पे, याद रखिएगा। तो धावा बोल दिया ना। उसके बाद क्या हुआ, भारतीय सेना ने बहुत तेजी से उसका जवाबी कार्रवाई क्या कर दिया, शुरू कर दिया, क्योंकि भारत कहता ही है पहले तुम मुझ पे हमला करो फिर तो मैं तुम्हें बता ही दूंगा। तो यही बात हुआ। उसके बाद उन मतलब क्या किया, तो इन लोगों ने भी जा-, हा, मतलब जवाबी कार्रवाई की और पाकिस्तान के युद्ध में क्या हो गया, हार गया था। उसके बाद बांग्लादेश आपका स्वतंत्र हो गया, कहिए पूर्वी बंगाल भी आप कह सकते हो, पूर्वी बंगाल ही ना बांग्लादेश। तो बांग्लादेश क्या हुआ, वो स्वतंत्र होकर बांग्लादेश के रूप में पूर्वी बंगाल आपका निकल गया। तो अब यहाँ पर हुआ क्या कि युद्ध के बाद भारत पाकिस्तान के संबंधों को एक सामान्य बनाने के लिए 3 जुलाई को, समझिएगा 3 जुलाई 1972 को, जिस समय भारत की प्रधानमंत्री आपकी इंदिरा गांधी थी, तो 3 जुलाई 1972 को दोनों देशों के प्रधानमंत्रियों के बीच शिमला में एक समझौता हुआ, जिसे शिमला समझौता के नाम से जाना गया। ध्यान में रखिएगा, शिमला में एक समझौता हुआ जिसे शिमला समझौता के नाम से जाना गया और इसमें हस्ताक्षर करने वाले आपके थे। क्वेश्चन का देखिए दूसरा पड़ाव कहता है कि इन पर किन दो राजनेताओं ने अपने हस्ताक्षर किए हैं। तो कहता है कि समझौते पर भारत के प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और पाकिस्तान की ओर से उनके समक्ष समकक्ष जु-, जुल्फिकार अली भुट्टो ने किया हस्ताक्षर। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए। और कहा गया कि अब चलिए समझौता तो हो ही गया है, अब जितना भी चिट्ठी उट्ठी आना है, चिट्ठी डाक तार सेवा जितना भी है, चलिए उसको शुरू कर दिया जाए और हम लोग दोनों लोग मिलकर रहेंगे, एक दूसरे की मदद करेंगे। होता है क्या ऐसा? पाकिस्तान कभी करता ही नहीं है। क्वेश्चन फोर है दोस्तों कि पोषणीय विकास की अवधारणा क्या है। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं, what do you mean by sustainable development, पोषणीय विकास क्या है। तो हम लोग जानते हैं कि कहता है कि जैसे मतलब हम कुछ सामान को यूज करते हैं, जैसे हम आज पानी का अगर पूरा उपयोग कर लेंगे तो मेरा पोता होगा या आपका ही पोता होगा, पोता के जब बेटा होगा तो वो सब बेचारा का पानी कहाँ से मिलेगा। पेट्रोल अगर हम ही लोग पूरा का पूरा पेट्रोल गाड़ी चलाकर ख़त्म कर देंगे तो वो लोग वो लोग कहाँ से मतलब इसका उपयोग करेंगे। तो इसी को कहा जाता है कि अपने फ्यूचर जनरेशन को भी ध्यान में रखकर किसी भी संसाधन का उपयोग करना कहलाता है आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट। यानी अपने फ्यूचर का ध्यान रखिए, मतलब अगर हम आज पानी बचाते हैं तो ये पानी हम हमारे काम तो आएगा ही आएगा, लेकिन हमारे जो हमारा जो आने वाला है, जैसे हमारे फोर फीदर्स थे, हमारे पूर्वज थे, उन लोगों ने हमारे लिए बचाया, तो हमें भी एक कर्तव्य बनता है हमारा भी कि हम भी अपने आने वाले पीढ़ी के लिए क्या करें तो विकास करें, संसाधन को बचा कर रखें। तो वही यहाँ पे कहता है कि पोषणीय विकास की अवधारणा क्या है, तो ध्यान रखिएगा, सिंपल टर्म्स में आप कह सकते हो कि यह आर्थिक विकास की प्रक्रिया है जिसका उद्देश्य प्राकृतिक संसाधनों तथा पर्यावरण में बिना किसी हानि के वर्तमान तथा भविष्य के पीढ़ियों दोनों के लिए जीवन को गुणवत्ता को बनाए रखना ही कहलाता है पोषणीय विकास। यहाँ पर मैंने कुछ टर्म्स यहाँ लिखे हैं कि विकास की जगह पोषणीय विकास की अवधारणा आ गई है। इससे आशय अंधाधुन विकास नहीं किए जाने से है, मतलब यह भविष्य को ध्यान में रखते हुए विकास संबंधी कार्यक्रम बनाने और लागू करने पर बल देता है। इसके तहत इस बात का ख्याल रखा जाता है कि आज का विकास भविष्य के विनाश के कारण न बने। यह एक उम-, यह एक उम-, उन्मुखी विकास की बात न करते हुए सर्वांगीण विकास पर बल देता है। बिल्कुल सोचता भी अपने फ्यूचर के बारे में भी सोचता है, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। पोषणीय विकास की अवधारणा से आप क्या समझते हो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एंड पूछा भी जाएगा आपके लिए। ये टू मार्क्स क्वेश्चन मैं करा रहा हूं और कुछ ही देर बाद मैं आपको फाइव मार्क्स क्वेश्चन भी कराने वाला हूं, तो आप लोग रेडी रहिएगा। फाइव मार्क्स में हर वीडियो में आपको पाँच पाँच क्वेश्चन कराऊंगा, क्योंकि उसमें लंबे हो जाएंगे तो एक्सप्लेनेशन कुछ ज़्यादा करना होगा। अब देखिए यहाँ पर हमारा क्वेश्चन फाइव कहता है दोस्तों, सरकार की आरक्षण की नीति को न्यायोचित ठहराइए। अब यहाँ पर दिन प्रतिदिन हम लोग देखते क्या है, जो उच्च वर्ग के लोग हैं, जैसे आपके ब्राह्मण हो गए, भूमिहार हो गए, लाला राजपूत, ये लोग हो गए, तो वो कहते हैं, जो फॉरवर्ड में आते हैं वो कहते हैं कि आरक्षण हटाओ मोदी जी, आरक्षण हटाओ मोदी जी, आरक्षण हटाओ। लेकिन अब देखिए यहाँ पर हमारा क्वेश्चन कर दिया, उन्हीं लोग वही उन्हीं के बच्चे क्या हो रहे हैं आज एग्जाम देने जाएंगे, तो उनके साथ अगर ये क्वेश्चन आ गया कि सरकार की आरक्षण की नीति को न्यायोचित ठहराएं, तो अब वहाँ पर वे क्या करेंगे, उन्होंने तो सुना होगा कि सरकार की आरक्षण नीति क्या है, तो इसे न्यायोचित नहीं है। वो लोग तो यही समझते हैं, मतलब हम ही लोग में से हैं, हम ही, हम ही लोग हैं सभी लोग, तो समझिएगा कंसेप्ट को समझने के लिए मैं बता रहा हूँ। तो इस क्वेश्चन को अगर आंसर लिखना हो जाए तो बना कर लिखना चाहिए कि नंबर आपको लेना है ना। तो देखिए कहता है कि संविधान के अनुसार कानून की नज़र में सब समान है। बिल्कुल, we all are equal, we all are equal. धर्म, जाति, नस्ल, लिंग, जन्म स्थान आदि के आधार पर नागरिकों में भेदभाव नहीं किया जा सकता। लेकिन ज़्यादातर हमारे यहाँ धर्म और जाति के आधार पर इतना ज़्यादा भेदभाव होता है, लिंग के आधार पर भी, अरे तुम लड़का हो, तुम लड़की हो, जन्म के स्थान के आधार पर भी, अरे वो पाकिस्तान में जन्मा है, वो भारत में जन्मा है, इस तरह से होता है। वो आरा जिला का, आरा में जन्मा है तो आरा जिला का हो गया, पटना में जन्मा है तो पटना जिला का हो गया, दरभंगा का है तो दरभंगा का हो गया, इस तरह से होता है। तो आदि के आधार पर नागरिकों में भेदभाव नहीं किया जा सकता है। बिल्कुल जी, मोतिहारी का है तो मोतिहारी का भी। लोक सेवाएं सभी नागरिकों के लिए समान रूप से खुली है, अतः धर्म, नस्ल, जाति, रक्त, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता है। लेकिन महिलाओं व बच्चों, अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों तथा अन्य पिछड़े के हित को बढ़ावा देने के लिए भेदभाव की नीति अपनाई जा सकती है। यह हमारा संविधान कहता है। तो ध्यान में रखिएगा, क्या कहता है कि महिलाओं व बच्चों, अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों, जो एस सी एस टी आपके होते हैं ना, उनकी बात कर रहा है। तो एस सी एस टी की अपनाई जा सकती है, यह व्यवस्था सामाजिक न्याय के लक्ष्य को पूरा करने हेतु तर्कसंगत है। तो यहाँ पर इस तरह से लिखकर आपको एक मतलब एक यहाँ पर व्याख्या कर देना है कि हाँ भाई आरक्षण भी अपने आप में एक सही है, क्योंकि जो लोग बहुत ज़्यादा पिछड़े हुए हैं, पिछड़े क्लास से डिपेंड करते हैं, जिनके पास रहने के लिए घर नहीं है, लेकिन यहाँ पर आर्थिक आधार पे भी क्या होना चाहिए, तो आरक्षण होना चाहिए। तो आर्थिक आधार पर आरक्षण भी दिया भी गया है, ठीक है, आर्थिक आधार पर भी आरक्षण का प्रावधान कर दिया गया है। तो आप लोग ध्यान में रखिएगा, इस तरह से आप लोग इन सभी क्वेश्चंस का जवाब दीजिएगा और जितना भी हो सके पॉइंट वाइज बनाने की कोशिश कीजिएगा, मार्क्स आपको बहुत अच्छे मिलेंगे। पॉइंट वाइज बनाइएगा, मार्क्स अच्छे मिलेंगे। हाँ, एक भी क्वेश्चन को छोड़िएगा मत एग्जाम में, जितना आपको अटेम्प्ट करना है, जैसे 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है तो 10 में 10 आप अटेम्प्ट करके ही आइएगा, क्योंकि अगर छोड़ दीजिएगा तो उसमें कुछ मार्क्स मिलेगा नहीं। अगर आप कुछ भी लिख देते हो, आम महुआ जो भी, आम महुआ इमली जितना भी लिखना है वो भी आप लिख देते हैं तो कुछ ना कुछ तो मार्क्स मिलेगा, लेकिन कंसेप्ट अच्छा रखिए, आप पूरा अच्छा कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर कहता है कि द्विध्रुवीय विश्व की समाप्ति के बाद गुट निरपेक्ष आंदोलन की क्या प्रासंगिकता प्र-, प्रासंगिकता है, यानी कहने का मतलब what is the relevance of the non aligned movement after the end of bipolar world. मैंने आपको क्या बताया, बहुत सारे आपको यहाँ पर ये जो गुट निरपेक्षता वाली बात की गई, इस पे मैंने आपको सेट वन, सेट वन में इतना ज़्यादा अच्छा एक्सप्लेनेशन किया था कि सभी को समझ में आ गया था। तो आप लोगों ने अगर सेट वन को वीडियो को देखा होगा तो इस क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम ही नहीं होगा। तो थोड़ा सा मैं केवल आपको इतना पढ़ के कम से कम बताना मेरा फर्ज बनता है, थोड़ा इतना बता देता हूँ, ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं करूँगा क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बता रखे हैं। यह कहना कि द्विध्रुवीय विश्व की समाप्ति के पश्चात, हाँ एक ध्रुवीय क्या था, तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, एक ध्रुवीय की मैं बात कर रहा हूँ, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जो एक ध्रुवीय का बात क्या करूं, एक ध्रुवीय के बारे में तो अगले वीडियो में बताना ही है। तो यह कहना कि द्विध्रुवीय विश्व की समाप्ति के पश्चात गुट निरपेक्ष आंदोलन अप्रासंगिक हो गया है, ठीक नहीं है। इसका ध्येय विश्व में शांति, सुरक्षा व सहयोग को सुनिश्चित करना है तथा नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की स्थापना है। जब तक यह लक्ष्य पूरा नहीं होता तब तक गुट निरपेक्ष आंदोलन की प्रासंगिकता बनी रहेगी। अब बहुत बच्चे को पता नहीं चल रहा है गुट निरपेक्ष क्या होता है, अब मैं नहीं बताने वाला हूँ क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी सेट वन में बता दिया है। अगर आपको जानना है कि गुट निरपेक्ष क्या है तो जाइए सेट वन वीडियो को जरूर से जरूर देखिए। तो यहाँ पर कहता है इसी आंदोलन के माध्यम से तीसरी दुनिया के देश अपने बड़े पूंजीवादी शक्तियों के दबाव से बचा सकते हैं तथा अपनी विदेश नीति का स्वतंत्र रूप से संचालन कर सकते हैं। विदेश नीति के बारे में सेट फोर वीडियो में मैं लेकर आ रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो देखिएगा जरूर से जरूर। चलिए सेवन नंबर क्वेश्चन कहता है, आज ही कराऊंगा सेट फोर भी, सेट फोर आज कराऊंगा, बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। कहता है यहाँ पे ग्लासनोस्ट व सॉरी पेरिस्ट्रोइका का अर्थ बताइए। तो देखिए ग्लासनोस्ट का अर्थ होता है समाज को खोलो और पेरिस्ट्रोइका का अर्थ होता है आर्थिक नवनिर्माण करो। तो ये आपके जो आपके गोर्बाचोव थे, ध्यान में रखिएगा, मार्च उन्नीस में सोवियत संघ में गोर्बाचोव का नेतृत्व स्थापित हुआ। उन्होंने क्या किया, सत्ता में आने के बाद अपना न्याय प्रस्तुत किया। उन्होंने लोगों की स्वतंत्रता बहाल की तथा अर्थव्यवस्था का नवनिर्माण किया। ग्लासनोस्ट का अर्थ है समाज को खोलो, पेरिस्ट्रोका का अर्थ है आर्थिक नवनिर्माण करो। तो गोर्बाचोव की दृष्टि में गिरते हुए समाजवादी राज्य को बचाने में कि, कि यही दो महत्वपूर्ण सूत्र थे, ये आप समझ जाइएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट VVI क्वेश्चन है। आपको खुद से लगेगा कि क्या कौन सा क्वेश्चन VVI है, कौन सा क्वेश्चन not VVI है, तो थोड़ा समझिएगा। देखिए कहता है एट नंबर कि दो ध्रुवीयता के बीच बहुध्रुवीयता का क्या तात्पर्य है, क्योंकि मुझे बहुत सारे ऐसे कॉल्स आए हैं कि सर आप जो पढ़ा रहे हो ना वो हम ऑलरेडी याद कर रखे हैं, कृपया कुछ और पढ़ाइए। तो अब हम क्या करें, जो हमको इंपॉर्टेंट लगेगा वही पढ़ाऊंगा ना, तो ये सब हमको इंपॉर्टेंट लग रहा है। कहा जाता है कि गेस क्वेश्चन राम भरोसे, एक बच्चे ने कमेंट करके भी बोला था कि गेस क्वेश्चन राम भरोसे, बिल्कुल जी राम भरोसे, लेकिन क्या होता है कि जिस तरह से परीक्षा का पैटर्न में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उससे आदमी एक अनुमान लगा लेता है कि हाँ यहीं से क्वेश्चन आएगा, इसी तरह का क्वेश्चन आएगा। बस उसी के आधार पर मैं आपको क्वेश्चन करा रहा हूँ, केवल आप लोग विश्वास के साथ देखते जाइए क्योंकि ये सब क्वेश्चन आएंगे आएंगे, जहां तक उम्मीद है बिल्कुल आएंगे आएंगे। एट कहता है हमारा दो ध्रुवीयता के बीच बहुध्रुवीयता का क्या तात्पर्य है। शीत युद्ध के दौरान दुनिया के दो परस्पर विरोधी शिविरों में बटी हुई समझी जाती है थी। दोनों महाशक्तियों का यह अवधारणा था कि जो हमारे साथ नहीं है वे हमारे खिलाफ है, लेकिन यह अवधारणा गलत था। कहा जाता था, वो लोग समझते थे क्या, शीत युद्ध के दौरान की दुनिया में जितना भी विरोधी शिविर था तो समझते थे ना कि जो हमारे साथ नहीं है वे हमारे खिलाफ है, लेकिन ऐसा बात थोड़ी ना है, जो हमारे साथ नहीं है वो हमारे खिलाफ क्या होगा, उसको तो हमारे लिए समय ही नहीं है, तो हमारे खिलाफ भी क्या होगा। लेकिन गौर से देखने पर यह पता चलता है कि सत्ता के कुछ अन्य केंद्र भी उभर रहे थे। गुटनिरपेक्ष देशों ने अपना अलग केंद्र बनाया जिसका आयाम लगातार बढ़ता चला गया। चीन ने अपनी आर्थिक शक्ति बढ़ाकर एक नया केंद्र खोला। यूरोपीय संघ एवं आसियान जैसे क्षेत्रीय संगठनों ने अपनी तरह के केंद्र बनाए। इसे ही द्विध्रुवीयता के बीच बहुध्रुवीयता कहा गया। थोड़ा ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लाजवाब सा क्वेश्चन। ये देखिए, ये गजब का क्वेश्चन विश्व बैंक के बारे में, ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट Bihar board ने इतना बार रिपीट किया है इस क्वेश्चन को, क्या मैं बताऊं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उन्नीस सौ बानवे से लेकर आज तक के एग्जामिनेशन में मैंने इस क्वेश्चन को बहुत बार देखा है। तो कहता है विश्व बैंक के प्रमुख कार्यों का वर्णन करें, विश्व बैंक की गतिविधियां प्रमुख रूप से। तो सिंपल सा बात है कि जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था ना, उसके बाद विश्व के विभिन्न देशों में मतलब बहुत ज़्यादा क्षति हो गया था। तो इसी का पूर्ति करने के लिए, क्षति को पूर्ति करने के लिए उन्नीस सौ पैंसठ में ना विश्व बैंक की स्थापना हुई थी। तो उन्नीस सौ पैंसठ में विश्व बैंक की स्थापना की गई और इसका कार्यालय याद रखिएगा, राजधानी जो अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी है वहां में इसका कार्यालय है, थोड़ा ध्यान रखेंगे आप लोग। तो विश्व बैंक कब स्थापित की गई, तो उन्नीस सौ पैंसठ में अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी में। और इस बैंक के कार्य क्या है कि विकसित जो विकासशील देश है उसकी सहायता प्रदान करना, वित्तीय सहायता, पैसा से, धन से सहायता करना। तो कहता है विश्व बैंक की गतिविधियों प्रमुख रूप से विकासशील देशों से संबंधित है।
यह बैंक मानवीय विकास, शिक्षा, स्वास्थ्य, कृषि और ग्रामीण विकास, पर्यावरण सुरक्षा, आधारभूत ढांचा, इसी को आप पॉइंट वाइज फाइव नंबर में अगर पूछते हैं ना विश्व बैंक वाला, तो पॉइंट वाइज बना बना कर लिखिएगा। जैसे देखिए यहाँ पे कह रहा है ना, जैसे समझ लीजिए यहाँ पर कह रहा है पर्यावरण सुरक्षा, तो आप एक पॉइंट ऐसे लिखिए, लिख दीजिए कि सर पर्यावरण सुरक्षा, और उसके बाद कुछ कुछ इसके में लिख दीजिए, जैसे हमारे यहाँ पर्यावरण की सुरक्षा, पेड़ों की कटाई होती है, उसमें हमारे यहाँ जानवरों के लिए पालने पोसने के लिए खर्च का पैसा, ये सब आप बता सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट है। सुशासन के लिए काम करता है, अपने सदस्य देशों को आसान ऋण और अनुदान देता है, और जो देश जो बहुत ज़्यादा गरीब होता है उनसे वो अनुदान वापस भी नहीं लेता है। तो ध्यान रखिएगा विश्व बैंक की ये प्रमुख कार्य हैं। Last question of this video, परमाणु अप्रसार संधि के क्या प्रमुख प्रावधान थे? Very very important question, please आप लोग वीडियो को देख लीजिए अंत तक, और वीडियो समझ में आए तो लाइक कीजिएगा। देखिए कहता है कि 1970 में हुई परमाणु अप्रसार संधि के मुख्य प्रावधान हैं पांचों बड़े देश जैसे अमेरिका, आपके ब्रिटेन, फ्रांस, रूस व चीन आपस में परमाणु ऊर्जा के व प्रौद्योगिकी के लेन देन पर आ सकते हैं, किंतु वे किसी अन्य राष्ट्र को उसके हस्तांतरण नहीं कर सकते हैं। यदि कोई अन्य राष्ट्र इन बड़े देशों से परमाणु ऊर्जा या तकनीकी ज्ञान प्राप्त करता है तो यह केवल शांतिपूर्ण या रचनात्मक कार्यों के लिए किया जा सकता है, परंतु इसकी जांच अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण करेगा। तो क्या कहता है समझिए, 1970 के में परमाणु अप्रसार संधि के मुख्य प्रावधान थे कि जो आपके बड़े बड़े देश थे जैसे आपका अमेरिका हो गया, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस व चीन, ये आपस में परमाणु जितना भी होगा वो लेन देन कर सकते हैं और अन्य राष्ट्र उसका कोई मतलब बीच में हस्तांतरण नहीं कर के ये आप क्यों कर रहे हैं, मतलब ये पांच देश हैं अपना आप में कर सकते हैं। फिर कहा गया कि कोई अन्य राष्ट्र इन बड़े देशों से परमाणु ऊर्जा या तकनीकी ज्ञान भी प्राप्त कर सकता है। तो ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, VVI क्वेश्चन था आपके एग्जामिनेशन के लिए दोस्तों। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में सेट फोर वीडियो में, जो कि आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज सेट फोर वीडियो को भी जरूर से जरूर देखिएगा, और जो बच्चे सेट वन और सेट टू को नहीं देखे, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, जरूर से जरूर आप लोग देख लेंगे। Take care all of you, next video में फिर से हमारी मुलाकात होगी नए वीडियो के साथ।